भेतर ग्रेलूत पादन के बावजूत देश में मसूर का बेताहाशा आयात हो रहा है और चालू वितवर्ष के शुरू के दस महीनों में ही इसका आयात उचल कर अपने उपरी सरों पर पहुंच चुका है जबकि दो महीने का आंकड़ा अभी सामने आना बाकी है वहीं मिली जानकारी के मताबिक अपरल 2023 से जनवरी 2024 के इन दस महीनों के दरान देश में कुल 14,95,496 टन मसूर का रिकोर्ड आयात हुआ है जो कि पिछले साल 2022-23 में समान अवधी के आयात 6,25,896 टन के दोगुने से ज्यादा है वहीं अगर 2021-22 से इसकी तुलना की जाए तो इसका आयात धाई गुना से ज्यादा है वितवर्ष 2022-23 की अवधी अपरेल से मार्च के दोरान देश में कुल 8,58,433 टन मसूर का आयात हुआ था जबकि 2023-24 में आयात इससे दूगना हो सकता है इससे पहले भी 2021-22 में 6,67,431 टन मसूर का आयात हुआ था जबकि साल 2021-21 में आयात बढ़कर 11,16,174 टन के रिकोर्डस तर पर पहुँच गया था वहीं 2019-20 में आयात 8,54,460 टन दर्च किया गया था वहीं अगर अब महिना वाइस देखा जाए तो मसूर का आयात अपरेल 2023 में 6,447 टन मही में 61,999 टन तो जून में 1,70,176 टन देखने को मिला तो जुलाई में 1,067,803 टन रहा तो अगस्त में 1,44,128 टन जबकि सितंबर में 1,91,531 टन दर्च किया गया अब अक्तूबर की बात की जाए तो अक्तूबर में 1,43,685 टन देखने को मिला जबकि नवंबर में 1,64,146 टन मसूर का आयात किया गया तो वहीं दिसंबर में 2,37,836 टन आयात पहुँच गया जबकि जनवरी में 1,47,745 टन का आयात होने का अनुमान है आपको बता दें कि मसूर का आयात मुखे रूप से आस्ट्रेलिया और कैनेडा से किया जाता है हलाकि वर्ष 2022 की तुलना में 2023 के दुरान इन दोनों ही देशों में मसूर का उतपादन कम देखने को मिला लेकिन फिर भी भारत की मांग और जरूरत को पूरा करने के लिए वहाँ पर इसका प्रयाप स्टोक मजूद है इस बार मसूर का घरेलू उतपादन भी बढ़कर 16 लाग टन से उपर पहुंचाने का अनुमान है ऐसे में उमीद की जा रही है कि आगे चल कर मसूर की कीमतों में गिरावट बन सकती है ब्यूरो रिपोर्ट मारकेट टाइम्स टीवी